Bigg Boss के घर में खाने की चीज़ों को चुराना इन दिनों तो आम बात है, लेकिन एक बार चोरी करके फिर पकड़े जाना, उसके बाद दोबारा चोरी करना और फिर दोबारा पकड़े जाना तो कोई ankita लोखंडे से सीखे और बार बार चोरों को पकड़ना कोई Munawar Faruqui से सीखे। जी हाँ, एक बार फिर से ankita लोखंडे जो हैं वो चोरी करती हुई नजर आई हैं और उनको दोबारा से पकड़ लिया है Munawar Faruqui ने। दरअसल किचन में खानजादी काम कर रही थी तो उनके पास पहुंच गई ankita लोखंडे और उनसे बातें करने लगी, लेकिन उनके दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। अपने शातिर दिमाग से वो अपनी हाथों की सफाई करती हुई नजर आई। जी हाँ, बातें करते करते उन्होंने चीज़ें चुराना शुरू किया, लेकिन इस चीज़ को देख लिया मुनव्वर ने और वो भी आ गए किचन में और फिर वो कहने लगी ankita से कि ankita जी आप काफ़ी ज़्यादा गलत कर रही हैं, मैंने आपकी हाथ की सफाई देख ली है और इससे पहले भी आप ही ने कॉफ़ी चुराया था और फिर मुझे भी सेम करना पड़ा था और उसको गलत जगह पे छुपाना पड़ा, लेकिन फिर दोबारा से आप सेम हरकत कर रही हैं और अब तो आपके पास भी लग्जरी आइटम है, आपके पास दूध है, आपके पास बटर है, तो मैं भी सेम हरकत करूँगा और मैं भी आपके रूम से चीज़ें चुरा लूँगा, क्योंकि भाई अब तो आपके पास भी सब्जियां हैं और बाकी चीज़ें भी हैं, तो आपको तो ज़रूरत ही नहीं है चोरी करने की। और इसके बाद Munawar Ankita से कहते हैं कि आप भी अपने रूम में 24 घंटा तो पहरा देंगी नहीं, तो मुझे कभी ना कभी तो मौका मिलेगा, फिर मैं भी आपके रूम से सारा सामान चुरा लूँगा। इसके बाद ankita जवाब देती हैं कि नहीं मुनव्वर यार, तू मुझे गलत समझ रहा है, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रही थी यहाँ पर। इसके बाद मुनव्वर कहते हैं कि भाई मुझे यहाँ पे किसी प्रूफ की ज़रूरत नहीं है, किसी लोगों को बुलाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी आंखों में डर साफ-साफ दिख रहा है। और बस यही सुनते ही ankita लोखंडे हंस पड़ती है और कहती है मुन्ना यार तूने मुझे फिर से पकड़ लिया। इस पर मुनव्वर जवाब देते हैं कि और क्या, मैं हुई डिटेक्टिव, तो मुनव्वर डिटेक्टिव के सामने से तो बड़े-बड़े चोर नहीं जा सकते और आप तो बस ankita लोखंडे हो। इसके बाद ankita मुनव्वर से कहती है कि यार सुबह भी तू मेरे साथ हार्श हो गया था, हाँ भाई मैं एक्सेप्ट करती हूँ कि वो कॉफ़ी मैंने ही चुराई थी। इसके बाद इस कॉन्वर्जेशन में खानजादी आती है और कहती है देर आए दुरुस्त आए, शर्मिंदगी से ही लेकिन इन्होंने एक्सेप्ट तो किया कि हाँ इन्होंने चोरी की थी। वहीं इसके बाद ankita कहती हैं कि चल भाई मैं अब से ऐसा कुछ भी नहीं करूँगी और मैं दोबारा से चोरी नहीं करूँगी। वेल, ये देखना तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा कि अब दोबारा से ankita या फिर उनके टीममेट्स चोरी करेंगे घर में या फिर ये सिलसिला यहीं थम जाएगा। आपका इस चीज़ को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसे ही टीवी और बॉलीवुड से जुड़ी तमाम खबरें जानने के लिए आज ही FilmiBeat को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारे ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए।